अर्मान मलिक और उनकी दोनों पत्निया इस समय लाइम लाइक में हैं शो के अंदर भी और बाहर भी उन तीनों की ही चर्चा हो रही है इस शो के दुरान पाल मलिक ने अपनी निजी जिन्दकी को लेकर खूब खुलासे की है अपाल के खुलासे के बाद लोग भी शोक रह गए है अपाल मलिक का एक और वीडियो सामने आया है जिसमें वह रोती हुई अपनी गलती के लिए पच्टाती दिख रही है वीडियो में पाल कहती है आज से 12 साल पहले मैंने अपना घर अर्मान के लिए छोड़ दिया था जब मैं इनके पास आई थी तो इनके पास कुछ नहीं था ये 5000 रुपे देकर पीजी में रहते थे और जॉब करते थे मैं जब इनसे मिली थी तो मैं बैंक में जॉब करती थी मैंने इनके लिए अपनी जॉब और घर दोनों छोड़ दिया पाले कहा इन्होंने अपनी सच्चाई दिखाई अपने बारे में सब कुछ बताया कि मेरे पास कुछ नहीं है बस मैं तुमको प्यार दे सकता हूँ और मैं भी उसी प्यार के भरोसे से सब छोड़ कर आई थी जब मैं आई थी तब हम बहुत ज़ादा गरीत थे पहले पीजी में रहते थे फिर दिल्ली में हमें भागना पड़ा क्योंकि दिल्ली में मेरे परिवार वाले मुझे डून रहे थे न्यूस में दिखाया जा रहा था कि गुमशुदा की तलाश इसलिए हमें भागना पड़ा पाल आगे कहती है हम वहां से भागे तो इनकी जौब भी चूट गई जो थोड़े बहुत पैसे थे इनके पास उसमें हमने गुजारा किया फिर मैं बहुत बिमार हुई जिसके बाद प्रेगनेट हो गई और आप्रेशन हुआ मैंने अपनी जिंदगी में बहुत दुख देखे हैं लेकिन वो दुख मैं छेल गई क्योंकि मुझे पता था कि मैं इनका सहारा हूँ और ये मेरा सहारा है लेकिन अब मुझे पता है कि मेरे इलावा इनका एक और सहारा है अगर मैं ना भी रहूँ तो ये उनके साथ जिंदगी गुजार सकते है बस मुझी यही सोच कर रोना आता है कि मैंने इतनी बड़ी गलती क्यों की हाली के एक एक एपिसोड में एक्ट्रिस सना मकबूल ने पायल की दर्ध भरी दास्ता सुनने के बाद अर्मान मलिक से तीखा सवाल पूचा जिससे सुनने के बाद उनके शहरे का रंगोड गया था अर्मान मलिक से सना मकबूल कहती है रोल को उल्टा कर दो अगर पायल किसी आदमी को बलाती तो क्या उस पर राजी रहती इस सवाल को सुनते ही है अर्मान मलिक का मुहल लडग जाता है और मैं कहते है वो क्या उसे घर में लेकर रखती वो तो बात ही बात है इसका कोई जवाद थोड़ी है सना मकबूल उनसे दवारा सवाल करती है जवाब देने को कहते है जिस पर Арmang कहते है Pile ने अपना लिया मैं नहीं अपना था बात खंब सना पूछती है कि क्या अगर पाइल एकसेप्ट नहीं करती तो क्या आप नहीं करती शादी जवाब देती हुए अर्मान कहते हैं नहीं करता लेकिन शादी नहीं हुई होती तो अगर शादी करके भी पायल लाती है किसी को तो भाई तुम अपने घर खुश, मैं अपने घर खुश अर्मान के इस जवाब को सुनने के बाद जोहां एक तरफ लोग पायल के लिए दुख जता रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ अर्मान को जब कर ट्रोल भी किया जाने लगा अब देखने यह है कि बिग बॉस के बाद अर्मान और उनकी दोनों वीडियों का रिष्टा किस मोल पर जाएगा ऐसे ही और वीडियो के लिए आप नारी के पेज को यूट्यूब पर सब्सक्राइब फेस्बूप पर लाइक